हेलो गाइज कैसे हैं आप सभी हम जॉगरॉफी पढ़ रहे है और जॉगरॉफी में हम तीसरी चैप्टर पढ़ रहे हैं वायूदाब की पेटियां एवं पवने इस जो तीसरे चैप्टर के पता चल रहा है किसी इस्तान विसेश पर चलती है यह उसके वहां पर तापमान एवं वायुदाद के अंतर के कारण यहां पर जो पवने चलती है उन्हें यहां पर इस्तानी पवने कहते हैं किसी इस्तान विसेश पर चलती है जो जिस भी इस्तान पर यह पवने चलती है वहा जैसे अगर हम positive impact की बात करें तो कुछ इस्तानी पवने हैं जैसे चिनुक है, फॉन है और हर्मटान है, हर्मटान को वहाँ पर डॉक्टर भी कहा जाता है, है ना और brick filter है, तो ये कुछ सकारात्मक effect डालने वाली इस्तानी पवने हैं, और नकारात्मक जो पहलू है इन इस्ता कारी पढ़ जाता है, तो देख लेते हम कुछ इस्तानी पवनों के बारे में जो बहुत important है, और हर वर्स लगबग एक नए क्यूसन उठके आता ही है, यहां पर कि कुछ इस्तानी पवनों का नाम दे दिया जाता है, और आपको match करना होता है कि ये पवने कहा चलती है, तो क कौन से परवत स्तल के आज पाच चलती है, रौकिज, गरम है या सुच है, या फिर या विनाशकारी प्रभाब आलती है, इस प्रकार से क्यूसन भी बन सकते हैं, तो आपको यहां पर हर एक पर के एंगल से यहां पर देखके, यहां पर आमको स्टड़ी करना है, ओके! सबसे पहले हम चिनुक के बारे हम देखे लेते हैं देखो चिनुक और FON को हम साथ सथी पड़ेंगे यह दोनों हवाएं एक ही प्रीकार की हवा हैने एक ही प्रीकार की गुण है घरम है सुसक है ऊसन और जिस भी इस्तान पे चलती है वहाँ पर लाबकोरी प्रभाब डालती है तो इनके नाम अलग-अलग क्यों आप आप यह सोचेंके नाम-अलग इसलिए हैं क्योंकि आलग-लग स्तान पे चलती है है सैक्त-राज्य अमेरिका में इसी हवा को चिनुक कहा जाता है और यूरोप परवत में यहां पर इसे फॉण के नाम दिया गया बस कुछ भी अंतर नहीं है दुरों के अंदर गुण वहीं है लेकिन नाम में अंतर है जो चिनुक है वह सईकतराजी अमेरिका में चलती है यूएसे में चलती है प्रेडीज के मैदान में और रॉकीज परवत के वहां पर यहां पर देखंगे जब यूएस में काफी ठड़ पड़ि आ तो लीकीज परवत असी परिकार से इस प्रैकार से उतरती है और पूरवी ढालों से इस प्रकार से उतरती है यहाँ पर गर्म होती है, सुस्क होती है यहाँ पर आप देखेंगे जब USA में काफी ठंड पड़ती है सीत रितू में तो जैसे ही गर्म और सुस्क हवाएं यहाँ पर पूरवी ढालों से उतरती है तो यहां का जो temperature काफी बढ़ा देती हैं 5-10 degree Celsius तक temperature बढ़ा देती हैं यहां पर जो गिस्म रितू का एसास करा देती हैं मतलब 5-10 degree अगर temperature घट जाए अच्छानक से सर्दियों में तो आपको काफी अच्छा एसास होगा, काफी सुहवना मौसम लगेगा और यहां परivan स्रीत घटू में चारागा खिल जाता हैं यहां की जो बर्ष होती है वो बिगल जाती है इसलिए इस होगा को हिम्बक्षणी भी कहते हैं तो आपको समझ में आ गई बात कि जो चिनक होगा कितनी यहां पर लापकारी प्रवाब डालती है इसी प्रकार की यहां अगर आप फॉन की बात करें तो फॉन भी यही होता है कि आलपस परवत यहां पर मौझूद है यहां पर यूरूप में देखो यहां पर इस प्रकार से तो आलपस परवत के दक्षिन ढालों से चड़ती है यहां से फॉन और उत्री ढालों से उतरती है और यहां पर भी जो सीत रितू में काफी temperature बढ़ा देती है और चारागा विक्सत हो जाते हैं काफी हितकारी प्रवाब डालती है ठीक है तो आपको यह ध्यान रखना है चिनुक और फॉन के बारे में ओके तो आपने इन दोनों की स्थिति देख ली है चिनुक और फॉन यहा अलग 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 इस्तान पर जैसे की इतली में सिरोको कहा जाता है सहरा में इसे सिमूम कहा जाता है लीबिया में गिबली कहा जाता है टुनेशिया में चिली कहा जाता है इस्पेन में लैवेस कहा जाता है तो यह ए fifteen आफ्रीका में तो जो ह्वा है चलती है यहां से जो हवाय स्टार्ट करती है चलना और यहां से जो सहरा के मरुस्तल से लाल जो धूल कि कंड हूते हैं मिट्टी है उसको उठा लेती है और यहां पर आप तो यहां पर बरसात करती हैं तो लाल धूलके कणों को भी गिरा देती हैं तो यहां पर लोग इसे ब्लड रेन कहते हैं रक्त वर्सा के नाम से भी जाना जाता है पर यहां पर यहां पर अफ्रिका में थीडरaltis परसा के लिउसाऱ करता हैं यहां पर लीबिया में इस विंड को गिभली कहा जाता है यहाँ पर आप टुनेश्य की स्थिति देख रहे हैं इसे चिली कहा जाता है ठीक है इस्पैन में इसे लेवेस कहा जाता है तो आपको यह चीजे ध्यान रखनी है तो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पवन की नेक्स्ट पवन है यहाँ पर हर्मटान को यहाँ पर डॉक्टर कहा जाता है क्योंकि यह काफी लाबकारी प्रभाव डालती है यहां के जलवाई उपर आप देखेंगे कि यह भी अफ्रीका के सहारा रेगिस्तान से चलती है लेकिन उत्तर पूरव से चलत तो हवा इस प्रकार से चलती है सहारा की रिगिस्तान से यहां पर यहां की कॉस्टल एरिया होने के कारण काफी यहां आदर जलवायू रहती है काफी काफी मतलब बिनास्कारी एक अच्छा मौसम नहीं रहता है यहां ठीक है तो जैसे ही गरम हवा यहां सब्सक्राटान के इतम सब्सक्राइब ऑसंद हो जा läuft सब्सक्राइब काइब अच्छा आता है काफी यहां के यहां ordin कर देती है इस लिए यहां के जलवाई उपर काफी अच्छा प्रवाब पढ़ता है और यहां के लोगों को काफी मौसम सुहाबना लगता है ठीक है इसी लिए यहां पर इसे डॉक्टरी पवन कहते हैं इसी प्रिकार की जो हवा है यहां पर आप देख पाने ऑस्टेलिया में भी चलती है इसी प्रिकार की गुणों वाली हवा को यहां प बात करते हैं mittele में मिश्टल जी हवा है इस पैने फ्रांस में चलती यहीं काफी सीथ पवने होती है सामाने तर फैन की स्थिति क्या होतीurg है सामाने पचास से C stitch और बाबने होती है लेकिन कभी-आप बहुत ज़्याद ते अभीune भी चलती क सकती इना और और यहां पर जब इस प्रकार से तेज इस पीड से चलती है न तो वायूयान के चलने में भी काफी कटनाई होती है इसलिए जो इसके समकॉंट पर जिस दिसा में यह हवा चलती है उसी समकॉंट पर यहां पर जाड़िया और पेड़-पौदे लगाए जाते हैं हिस्से की स्साइट depth कम किया जासके समझें तो यहां पर मिस्टल एक प्रकार से विराशकारी प्रवाब ढ involved डालती है अब हम और लोगते के चीदे को मैं को देखं़ यहां पर यहां पर यहां कुन hey a इतली का मैप है यह आडियाटिक सागर है इसके यहां पर उत्री हिस्से में यहां चलती है करी बोरा ठीक है समझ रहे हैं तो यह मैं आपको मैप इसलिए दिखाता हूं जिससे कि आपको जादा अच्छी तरीके से यादरे आप भूले नहीं देरी से भूले मतलब मैं तो यह समझ रहां बार बार रिवाइज करेंगे मैप इंक्लूट करता हूं तो जो आपने दैखा यहां पर मैप ठीक है तो कहां से हवाएं यह हवाएं होती है अटियों इंधियाटिक सागर के पूर्वी किनारे पर यह इतनी ठडी होती है कि यहां पर कभी-कभी जो temperature है हमांग से नीचे भी चला जाता है समझ रहे हैं और यह हवाएं इतनी तेज गती से चलती है कि यहां की जो च्छते होती है उन च्छतों को भी उड़ा ले जाती है आपको समझ रही है वाग ठीक है तो अब हम चलते हैं बिल्जर्ड बिल्जर्ड जलती है कानडा में चलती है कि नामरिका में इसे नॉरथर कहते हैं यहांभी ठंडी हवाáng होती है temperature को मांग से नीचे तक ले जाती है इतनी ठंडी हवाइं यहां पर चलती है ठीक है तो आपको दिकान रखने आप इंडिया में भी एक हवा चलती है काफी फेमस हवाय जैसा आपको बताए मैने लू यहां पर उतरी मैदान में यहां पर गर्मियों में चलती है यहां के टेंप्रिशर को काफी गिरा देती है 10 डिगरी सेल्सियस तक गिरा देती है और यहां के मौसम को बहुत ज़्यादा बेकार बना देती है विनासकारी प्रवाब तो आपको ध्यान रखना है इनकी अलावा भी हमैप मेप से धान रखें इस मैप को डाउंलोड कर लें और वर्ड मैप में इस इन सपही को नामंकित कर दें जिससे बार बार में देखें इसको चिपका लें है जहां पर पर भी पड़ते हैं room में जहां पर आप बार बार देख सकते हैं उस मैप को चिपका लें जिस्से कि आपको यह हमेशा हमेशा याद रहेगा ठीक है तो यह हमने काफी सारी चीज़े पड़ी यहां देखो यहां पर सारा करेकिस्तान आपको ध्यान रगना ठीक है तो आप इसे रिवाइज करते रहें ठीक है आपको यह सारी चीज़े याद रहेंगी और हम अगले चैप्टर के साथ सीख रही आएंगे थैंकि सो मच